Hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी worksheet no 23 के बारे में, जो क्या है, हिंदी विषय संज्ञा से ली गई है, कक्षा 7 की। आज की तिथि क्या है, 6/10/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस worksheet को चालू करने से पहले बच्चों बता दूं, लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट किया जा चुका है। अगर आप भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, video like share subscribe comment जरूर करना, ठीक है। दो कॉन्टेस्ट चल रहे हैं, एक कॉन्टेस्ट आपका क्राफ्ट का चल रहा है। अगर क्राफ्ट कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है तो कमेंट में बताइएगा, हम आपको लिंक देंगे, आप वहाँ से ज्वाइन हो जाओगे। दूसरा क्या है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब कॉन्टेस्ट है, ठीक है, सब्सक्राइब करने का कॉन्टेस्ट है। अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। और चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है, ठीक है। इसमें दिया गया है सुभद्रा ने सुहास को पढ़ाया, मुंबई में इंडिया गार्डन नहीं है, महाभारत की रचना वेदास ने की थी, बचपन की तरह बचपन की तरह की नादानी अब बुढ़ापे में कहाँ रह गई है, ठीक है। उसके बाद कक्षा में सभी विद्यार्थी झुंड बनाकर खड़े हैं। तो बच्चों वाक्य में मुंबई, इंडिया गार्डन क्या है, इंडिया गार्डन, ठीक है। इसके बाद सुभद्रा, महाभारत, ठीक है, सुहास या वेदास आदि विशेष वस्तु स्थान के नाम हैं या किसी व्यक्ति के नाम हैं। इसके बाद इसी तरीके से कुछ विद्यार्थी, ठीक है, कक्षा विद्यार्थी, झुंड आदि विशेष क्या है, समूह का नाम है। बचपन पवित्र नादानी बुढ़ापा क्या है, भाव का नाम है। तो अंततः हम यह बात बत-, कह सकते हैं कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान अथवा भाव या अवस्था के नाम को ही क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा, ठीक। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? व्यक्तिवाचक संज्ञा वह संज्ञा होती है, वह संज्ञा शब्द जो किसी विशेष वस्तु, व्यक्ति अथवा स्थान के नाम को बोध कराते हैं, उन्हें व्यक्तिवाचक कह-, संज्ञा कहते हैं। आगरा ताजमहल में है, कल्पना चावला कोलंबिया में थी। तो ये क्या है बेटा, इसमें ये जो ताजमहल है ये हमारा क्या है, व्यक्तिवाचक है, ठीक है। इसके बाद जो बेटा आगरा है ये व्यक्तिवाचक है, कल्पना चावला और कोलंबिया जो है ये दोनों क्या हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। जातिवाचक संज्ञा वह संज्ञा शब्द जो किसी जाति का बोध कराते हैं, जिन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जब आज का युवक कल का नेता है, शेर भेड़ बकरी सभी भैंस सभी जो है झुंड में नहीं रहते हैं। शिक्षक को छात्रों का क्या है, सम्मान, ठीक है, शिक्षक, शिक्षक ने छात्रों का सम्मान किया। इसके बाद चलिए देखते हैं आगे क्या है, भाववाचक संज्ञा। वह संज्ञा शब्द जो किसी अवस्था अथवा भाव के बोध कराते हैं उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे क्रोध मानव का शत्रु है, तो यहाँ क्या भाव दिखाने का प्रयास करा जा रहा है, क्रोध। गांधी, बचपन में गांधी जी क्या है, बड़े जो थे शर्मीले बालक थे। तो क्या है, बोध करवा रहे हैं या बचपन। उगता हुआ सूरज क्या है, ललिमा दिखाता है। तो उगता जो है यहाँ पर क्या है, एक अवस्था को दिखा रहा है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। हम देखते हैं कि नीचे हमें क्या सीखने को समझे, ठीक है, और क्या समझे, क्या सीखे और क्या समझे। तो रेखांकित शब्द के भेद की पहचान कर उनका नाम लिखिए, ठीक है। जैसे एवरेस्ट है और नेपाल है बेटा, ये दोनों ही शब्द क्या हैं बेटा हमारे, ये दोनों शब्द हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। आप इसमें लिख देना व्यक्तिवाचक, ठीक, क्या लिख दोगे, व्यक्तिवाचक संज्ञा। इसके बाद बेटा दूसरा क्या दिया गया, झुंड में चलना भेड़ों का काम है, ठीक है। तो झुंड में कौन चलता है, भेड़ें चलती हैं। इसका क्या हो जाएगा बेटा, ये जातिवाचक, क्या हो जाएगा, जातिवाचक, ठीक, ये कौन सा हो जाएगा, जातिवाचक हो जाएगा। क्रोध अकाल को खा जाता है, अकल को खा जाता है, तो क्रोध क्या हो जाएगा बेटा, भाववाचक हो जाएगा। क्रोध क्या हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा हो जाएगी, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है इसमें देखो, नारी की दशा, नारी की दशा से देश की दृष्टि दृष्टिकोण का पता चलता है। तो ये बेटा नारी शब्द क्या है बेटा, ये आपका दिखाता है जातिवाचक संज्ञा को। किसको, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है, आगे आप लिख लेना। ताजमहल में के चबूतरे की लंबाई और चौड़ाई बराबर है। तो बेटा आप यहाँ पर देखोगे, ठीक है, इसमें जो आपके ये दोनों शब्द हैं, ठीक है, ताजमहल लंबाई और चौड़ाई, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों ही क्या हैं आपके जाति सॉरी व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएंगे। ये दोनों ही क्या हो जाएंगे, व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएंगे, ठीक। इसके बाद क्या है, लाल किला दिल्ली में है, तो लाल किला दिल्ली में है बेटा, तो छठे का यहाँ पर ये जो है आपका दिल्ली, ये क्या है, किसी स्थान का स्पेसिफिक नाम है, एक क्या है, एक निश्चय नाम है, ठीक है उसका। तो ये क्या हो जाएगा, ये भी हो जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक। इसके बाद बेटा क्या है, राहुल को गुस्सा आ गया, तो राहुल को गुस्सा आ गया, ठीक है। सातवें का पहला क्या है बेटा आपका, पहला तो है राहुल, देखो क्या हो जाएगा, राहुल आपका व्यक्तिवाचक है, ठीक है। राहुल क्या है बेटा, व्यक्तिवाचक है। और गुस्सा क्या है बेटा, गुस्सा जो आपका हो जाएगा ये हो जाएगा जाके भाववाचक, ठीक। इसके बाद क्या है, मेरे घर में आम का पेड़, पेड़ जो है ये क्या हो जाएगा बेटा आपका, पेड़ जो है वो हो जाएगा जाके, ठीक, जातिवाचक, यहाँ लिख देना जातिवाचक। इसके बाद क्या है, सदा सत्य बोलो, ठीक है, सदा सत्य बोलो, ये किसको दिखा रहा है बेटा, ये दिखा रहा है आपके सत्य किसके बारे में बता रहा है, तो जातिवाचक हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, सॉरी जाति बोल रहा हूँ, सदा सत्य बोलो, ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा भाववाचक, ठीक है।
इसके बाद मैं बुढ़ापे से दुखी हूँ, ठीक है, तो बुढ़ापा क्या है, एक अवस्था को दिखा रहा है, और अवस्था क्या होता है बेटा, भाववाचक को प्रकट करता है, ठीक है, अवस्था जो है वो भाववाचक को प्रकट करता है। आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है बेटा, यहीं पर होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद बच्चों।